So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. ICAR technician T one का जो एग्ज़ाम है उसके लिए सोशल साइंस का मॉक टेस्ट लेके आया हूँ। पहला मॉक टेस्ट है आपको, और भी मॉक टेस्ट प्रोवाइड करूँगा, चैनल पे चेक कर लेना, आपको मिल जाएंगे। बिल्कुल एग्जाम रिलेवेंट क्वेश्चन लेके आऊँगा। जो भी वीडियोज़ आप देख रहे हो इनसे डायरेक्टली क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंसेंगे। इसके अलावा एक हमारी लूसेंट जीके का पीडीएफ है, एक हज़ार क्वेश्चन है। साइंस, सोशल साइंस और जीके टोटल इनसे पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे। अगर आप वो एक हज़ार क्वेश्चन तैयार कर लेते हो तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि बीस से पच्चीस क्वेश्चन तो डायरेक्टली सीधा सीधा आपको उस पीडीएफ से देखने को मिलेंगे। उस पीडीएफ का लिंक हो सकता है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, अगर नहीं मिलता तो डिस्क्रिप्शन पे चेक करना, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, टेलीग्राम चैनल का लिंक, वो ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको डिटेल मिल जाएगी। चलिए मॉक टेस्ट स्टार्ट करते हैं। सो, पहला क्वेश्चन है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सोशल साइंस से, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। कच्छ का जो रण है भारत के लिए क्यों प्रसिद्ध है, मतलब भारत में किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है कच्छ का जो रण है, रन ऑफ कच्छ। दो सेकंड का आपका टाइम रह गया। देखिए जो कच्छ का रण है यहाँ पे ये जो प्रसिद्ध है ये ज्वारी और फ्लैट सतह के लिए प्रसिद्ध है। सो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, काकरापार, काकरापार जो परमाणु केंद्र है वो भारत के किस शहर के पास स्थित है? सो काकरापार जो परमाणु केंद्र है ये आपका सूरत शहर के पास स्थित है। सो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है, एक समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि जिसे स्क्रीन पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है वो क्या कहलाता है? सो राइट आंसर इसका हो जाएगा आवा आभासी छवि, ऑप्शन नंबर ए। देखिए कुछ क्वेश्चंस आपको बीच में साइंस के भी मिलेंगे, बाकी ये जो सेट है आपका सोशल साइंस का है। समतल दर्पण द्वारा जो छवि निर्मित छवि होती है वो स्क्रीन पर प्राप्त नहीं किया जा सकता और ऐसी छवि को आभासी छवि कहते हैं, है ना। Option number A right answer हो जाएगा। देखिए आगे बढ़ने से पहले बता देता हूँ, ICAR technician के लिए न्यू टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई परीक्षा app पे। परीक्षा app के बारे में ऑलमोस्ट सभी को पता होगा, बताने की जरूरत नहीं है। सो यहाँ पे आपको एक फ्री डेमो टेस्ट भी मिलेगा, तो आप जाके इसको लगा लीजिए फ्री में, चार जनवरी से लाइव हो चुका है। बाकी इसके टेस्ट लगाने के लिए यहाँ पे दो सौ निन्यानवे पे करने के लिए बोलेगा, तो ये कोड आपको दिख रहा है INDIANV50। सो ये कोड आप डाल देंगे तो ये जो दो सौ निन्यानवे की टेस्ट सीरीज इसमें पचास परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। फिर जाके ये टेस्ट सीरीज जो है आपको एक सिर्फ एक सौ उनचास रुपये में मिल जाएंगी। तो सिंपली डिस्क्रिप्शन पे चेक करिए, परीक्षा app की लिंक है, Download करिए, नंबर डाल के रजिस्टर करना। इसके बाद इस कैटेगरी सेलेक्ट करने को बोलेगा, आप बैंक कैटेगरी से हो, एसएससी से हो, रेलवे से हो, तो आपको एसएससी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, ये ध्यान रखना। एसएससी कैटेगरी सेलेक्ट करके अंदर जाओगे तो आपको ICAR के लिए टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी। सो लिंक और कोड दोनों डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। अगर ये मॉक टेस्ट आपने लगा लिया तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय आय का हिस्सा नहीं है?
सो देखिए, राष्ट्रीय आय का जो हिस्सा कौन सा नहीं है, मजदूरी एवं वेतन, ये इसका राइट, ये मतलब ये राष्ट्रीय आय का हिस्सा है, मुनाफा भी राष्ट्रीय आय का हिस्सा है और किराया भी राष्ट्रीय आय का हिस्सा है। तो इनमें से जो राष्ट्रीय आय का हिस्सा नहीं है वो है राष्ट्रीय ऋण पर ब्याज। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, आग बुझाने वाले यंत्र किस गैस का उत्सर्जन करते हैं? सो देखिए, आग बुझाने वाले जो यंत्र होते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, वो जिस गैस का उत्सर्जन करते हैं वो गैस है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन आपका जीके में भी पूछा जा सकता है और सोशल साइंस में भी पूछा जा सकता है। तो देखिए, प्रत्येक वर्ष सोलह सितंबर को, ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा, सोलह सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, नालंदा का निर्माण किसने शुरू किया? ब्रैकेट उल्टा लगे हुए हैं ऐसे। ना आ, नालंदा का जो निर्माण है वो किसने शुरू किया? सो देखिए, नालंदा जो है इसका जो निर्माण है वो कुमार गुप्त ने शुरू किया था, तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। एट्थ नंबर है, कलारियपायट किस राज्य की भौतिक कला है? कलारी कलारीपायट, देखिए कलारीपायट जो भौतिक कला है वो इस राज्य की है, वो है आपकी केरल की। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, गर्म हवा जनता के खिलाफ ठंडी हवा द्रव्यमान के अभिसरण के कारण हवा के ऊपर की ओर बढ़ने के कारण होने वाली जो वर्षा है, इस वर्षा को क्या कहा जाता है? सो, इसको कहा जाता है आ, ललाट वर्षा। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, किस प्रकार, टेंथ नंबर क्वेश्चन, किस प्रकार के विदेशी निवेश को असुरक्षित माना जाता है? सो, किस प्रकार के विदेशी निवेश को, सो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B portfolio. Option number B will be right answer. Eleventh number question है, डपिंग जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है? डपिंग, देखिए सीमांत लागत में लागत से कम कीमत पर कमोडिटी के विदेशी व्यापार में बिक्री, इसको कहा जाता है डपिंग। ऑप्शन नंबर जो बी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है, होम्योपैथी का जो संस्थापक है वो कौन है?
सो होम्योपैथी के होम्योपैथी के जो संस्थापक है वो है सैमुअल हैनी हैनीमैन। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, thirteenth number question है, देश का जो पहला कानून अधिकारी है वो कौन है? पहला कानून अधिकारी। सो राइट आंसर इसका हो जाएगा देश का जो पहला कानून अधिकारी कानून अधिकारी है वो है महान्यायवादी। ऑप्शन नंबर जो बी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। जितने आपके ऑफिशियल सिलेबस पे चैप्टर दिए हैं उन्हीं चैप्टर से ये क्वेश्चन है। फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन गोलिडियम और ग्रेसलीरिया से प्राप्त वाणिज्यिक उत्पादों में से एक है और इसका उपयोग रोगाणुओं और क्रीम और जेली को उगाने के लिए किया जाता है? सो राइट आंसर इसका हो जाएगा आ, वो है अगर। ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्टींथ नंबर, दुनिया का सबसे नम जो महाद्वीप है वो कौन सा है? सो, दुनिया का जो सबसे नम महाद्वीप है वो कौन सा है? वो है दक्षिण अमेरिका। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्राधिकार के तहत कोई भी व्यक्ति जिसके मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया गया है वह सीधे उपाय के लिए सर्वोच्च न्यायालय का रुख कर सकता है? सो, निम्नलिखित में किस क्षेत्राधिकार के तहत, सो अधिकार क्षेत्र के तहत ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अधिकार क्षेत्र के तहत कोई भी व्यक्ति जिसे मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया गया है वह सीधे उपाय के लिए सर्वोच्च न्यायालय का रुख कर सकता है। B number will be right answer. Seventeenth number question है, भारत में पूंजी गहन उद्योग का सबसे अच्छा उदाहरण है। सो पूंजी गहन उद्योग का जो सबसे अच्छा उदाहरण है वो है स्टील उद्योग। ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। एटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, कौन सा देश आर्थिक सहयोग के बहुक्षेत्रीय तकनीकी के लिए बंगाल की खाड़ी की पहल का सदस्य नहीं है? सिंपल सा क्वेश्चन है, कौन सा देश आर्थिक सहयोग के बहुक्षेत्रीय तकनीकी के लिए बंगाल की खाड़ी का जो बंगाल की खाड़ी की पहल का जो सदस्य है वो नहीं है? सो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पाकिस्तान, है ना। डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, भारत के सेट प्रतीक में सत्यमेव जयते शब्द निम्नलिखित में से किस एक से अपनाया गया है?
सो जो सत्यमेव जयते शब्द है, शब्द है वो किससे अपनाया गया है? वो पक, वो अपनाया गया है आपका मुंडक उपनिषद से। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मध्यरात्रि सूर्य की भूमि कहा जाता है? किस देश को कहा जाता है? देखिए ये कहा जाता है नॉर्वे को। नॉर्वे को क्या कहा जाता है? मध्यरात्रि सूर्य की भूमि। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, भारत के भूमि द्रव्यमान का क्षेत्रफल मिलियन वर्ग किलोमीटर में कितना होता है? सो देखिए भारत के भूमि द्रव्यमान का जो क्षेत्रफल है वो मिलियन में होता है आपका 3.28 मिलियन वर्ग किलोमीटर। ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। 22 नंबर क्वेश्चन है, धातु की वह संपत्ति जिसके द्वारा इसे तारों में खींचा जा सकता है वह क्या कहलाती है? धातु है और उसकी उस संपत्ति मतलब उसकी प्रॉपर्टी जिसके द्वारा उस धातु को तारों में खींचा जा सकता है, धातु को तार बनाया जा सकता है, उसको क्या कहते हैं? उस प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं? उस प्रॉपर्टी को कहते हैं तन्यता, है ना, डक्टाइल। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, संचार प्रणाली की खोज किसने की थी? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। सो संचार प्रणाली की जो खोज है वो विलियम हार्वे ने करी थी। ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, गोल गुंबज किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? सो गोल गुंबज कहाँ पर स्थित है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में तो नहीं बनेगा, किसके द्वारा डिजाइन किया गया था ये क्वेश्चन बन सकता है। सो राइट आंसर इसका हो जाएगा गोल गुंबज का जो डिजाइन है वो किसने तैयार किया था? वो किया था याकुट का दाबुल ने। ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आज के सेट का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, समुद्री, यहाँ पहाड़ी होना चाहिए कि मुख्य रूप से सिलिका और होते हैं। अच्छा ये सही है, समुद्री पपड़ी के मुख्य रूप से सिलिका और क्या होते हैं? समुद्री पपड़ी के मुख्य रूप से सिलिका और मैग्नीशियम होते हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सो ये थे आज के इस वीडियो के 25 क्वेश्चन सोशल साइंस के। 25 में से आपके कितने सही हुए ये कमेंट करके मुझे बताइएगा। बाकी वीडियो कैसी लगी ये भी आप बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। इसके अलावा लूसेंट जीके का जो पीडीएफ है वो आप ले लेना, डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगी, या फिर आप चेक करिए टेलीग्राम चैनल पे आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगी। इसके अलावा परीक्षा app पे जो मॉक टेस्ट है वो लगा लेना। अगर वो मॉक टेस्ट आपने लगा लिए तो आप बहुत अच्छा स्कोर करके आओ एग्जाम में। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye guys.